तिहारे ब्रज भूप हूँ उपासी हूँ। जैसे कोई व्रत करता है, एकादशी व्रत या कोई व्रत जिसमें वो खाता नहीं है, पानी नहीं पीता, उपवास करता है, तो गोपी कह रही है कि मैं ये कहीं व्रत ली हूँ, वह प्रेम का व्रत, और उपवास कर रही हूँ। तो वो तो उपवास श्री Krishna ही करा रहे हैं, मतलब आपके रूप की प्यासी हूँ, रूप सुधा को पीना चाहती हूँ। हाँ का अर्थ होता है मैं, रूप की तिहारे ब्रजभूप हूँ उपासी हूँ। एक हूँ का अर्थ है हूँ, लास्ट वाले का, एक हूँ का अर्थ है मैं, हाँ। रूप की तिहारे ब्रजभूप हूँ उपासी हूँ, मैं आपके रूप की उपासी हूँ। उपासी का अर्थ है उपवास कर रही हूँ। तो आप पिलाइए, और ऐसा उपवास हो रहा है कि इतना ज़्यादा हो जाएगा तो मेरे प्राण चले जाएंगे। जैसे कोई व्यक्ति पानी नहीं पीता है, बहुत दिन उपवास रह जाए तो मर जाता है। तो अब बहुत अधिक हो गया। जाए ले रे प्राणन बचाए ले लगाए कंठ, एरे नंदलाल तेरी मोल लई दासी हूँ। हरिचंद एक व्रत नेम प्रेम ही को लीना। हरिचंद एक व्रत रूप की तिहारे ब्रज भूप हूँ उपासी हूँ। जाय रे प्राणन बचाय ले लगाय कंठ, जाय रे प्राणन तेरे नंद लाल तेरी मोला लाई दासी हूँ। तेरे नंद लाल तेरी मोला लाई दासी हूँ।
भगवान के प्रति ऐसा ही प्रेम उत्पन्न करने के लिए सब बातें सुनी जाती हैं। यदि व्यक्ति निरंतर इन सब कथाओं को, बातों को सुना करे तो गोपियों जैसा भाव या ब्रज के सखाओं माताओं जैसा भाव उत्पन्न होने लगता है। उपाय यही बताया गया है, श्रवण और कीर्तन। श्रवण और कीर्तन जल कर ऐसे चल। प्रारंभ में इस प्रकार के भाव का उद्रेक नहीं होगा, लेकिन इसका उपाय है इसको बारंबार पढ़ना, सुनना, कीर्तन करना। यद्यपि हम लोगों में ऐसा प्रेम नहीं है, लेकिन हम लोग इसको सुन रहे हैं, इसको पढ़ रहे हैं, धीरे धीरे प्रेम प्राप्त होता है। तो कोई गोपी कह रही अपने सखियों से, इतना विरह का दुख है यह। श्री Krishna से विरह तो है, लेकिन विरह की अनुभूति होना यही भक्ति है। Chaitanya महाप्रभु Krishna के विरह के अनुभव में हमेशा रोते रहते थे। 12 वर्ष तक वे लगातार रोए, कोई दिन बाकी नहीं रहा। और वे गंभीरा मंदिर में जब रोते थे तो बाहर से सुनने वाले लोग ऐसा समझते थे कोई स्त्री रो रही है, क्योंकि भगवान Krishna Chaitanya महाप्रभु के रूप में है और Radha भाव में रो रहे थे। तो ऐसे रोते थे कि बाहर सुनने वाले यही जानते थे कोई स्त्री रो रही है। हमेशा हा ब्रजेंद्र नंदन, हा प्रियतम, हे प्राण प्यारे, यही कह करके रोते रहते, क्योंकि Radha रानी के भाव में रोते थे। तो ये विरह की अनुभूति होना ये उत्कृष्ट भक्ति है। भगवान के संजोग की भावना करके उनके साथ मिलना, उनके साथ खेलना, उनको खिलाना, सेवा करना, ये तो है ही, परंतु वो सुलभ नहीं है। तो गोपियों के इस उद्गार को और महाकवियों के इस भाषा को पढ़ने पर, सुनने पर धीरे धीरे इस कठोर हृदय में वो भाव आने लगते हैं। तब इसके नीचे एक पद है, उसको गाएंगे। अंग अंग छाई है उदेग मुरझानी महा। अरे सखी, हमारे शरीर के अंग अंग में उद्वेग मुरझानी, चिंता का दुख छाया हुआ है और हमारा सारे शरीर मुरझा गया है। सांस लैबो आली गिरी हूते गरुओ लगे।
यहाँ तक कि सांस लेना पहाड़ से भी भारी लग रहा है। गिरहिते गरुओ लगे, गरुओ माने गर भारी, गरु। सांस लेबो आली गिरहिते गरुओ लगे, आली माने सखी। सांस लेना भी पहाड़ जैसा भारी लग रहा है, सांस लिया नहीं जा रहा है। सुंदर सुजान प्राण प्यारे के निहारे बिना, सुंदर सुजान, सुजान मतलब सुज्ञान, प्राण प्यारे श्याम सुंदर को देखे बिना दीठी तो अदीठी सी उजार घरुओ लगे। दृष्टि से कुछ दिखाई नहीं पड़ रहा है, अदृष्टि जैसी हो गई है, और भरा हुआ घर भी उजाड़ लग रहा है, घर बिल्कुल सोना सना उजाड़ा हुआ लग रहा है। जोबन स्वरूप गुण शूल से सलत गात, और ये सब तो फीके लग ही रहे हैं। हमारी जवानी और सुंदर रूप, उसको स्वरूप स्वरूप कहते हैं, गुण, हमारे पास जो भी सुंदर शरीर है, जवानी है और गुण है, ये सब शूल की तरह सलत हमें दुख दे रहे हैं। लगता है कि ये शूल गड़ाया जा रहा है, सब बेकार है। हमारा यौवन और हमारे सुंदर रूप और हमारा गुण, ये शूल से सलत गात, हमारे शरीर में शूल की तरह चुभ रहे हैं। तूल तीन कालों है गुमान हरुओ लगे। और पहले मैं बड़े गुमान में रहती थी कि मैं श्री Krishna की प्यारी हूँ, तो ये गुमान, ये गर्व रुई के तिनका से भी हल्का हो गया है। इतना गर्वीले थे, रुई से भी हल्का हो गया मेरा गुमान। हरुओ माने हल्का। और जे सवाद घन आनंद विचारे कौन, और नाना प्रकार के संसारिक स्वाद, इसका तो कौन विचार करे। अच्छा शब्द सुनना, खाना पीना, ये तो फीके सब हो गए। यहाँ तक कि विरह विषम जुर जीवो करुओ लगे। विरह के विषम ज्वर के कारण जीना भी कड़वा लग रहा है। जब बुखार किसी को बहुत देर तक आ जाता है तो उसके मुख का स्वाद बिगड़ जाता है, कोई चीज़ खाता है तो तीता लगता है। तो विरह का ज्वर ऐसा है कि जीवो माने जीना भी करुओ लगे, बहुत तीखा लग रहा है, जीने की इच्छा नहीं है, जीना भी तीखा लग रहा है। इसको गाएंगे सब लोग। अंग अंग छाई है उदेग मुरुझानी महा, अंग अंग छाई है, अंग अंग छाई है उदेग मुरुझानी महा, अंग अंग छाई है सांस लैबो आली गिरी हुते गरु लगे। सांस लैबो आली सांस लैबो आली गिरी हुते गरु लगे। सांस लैबो आली। सुंदर सुजान प्राण प्यारे के निहारे बिना। सुंदर सुजन सुंदर सुजन प्राण प्यारे के निहारे बिना। सुंदर सुजन दिठी तया दिठी सी उजार घरु लगे। दिठी तया दिठी सी दिठी तया दिठी सी उजार घरु लगे। जोबना स्वरूप गुण सुल से सलत गात। जोबना स्वरूप गुण सुल से सलत गात। जोबना स्वरूप गुण तुलतीन कालो है गुमान हरू लगे। तुलतीन कालो है गुमान हरू लगे। और जे सवाद घन आनंद विचारे कोना। और जे सवाद और जे सवाद घन आनंद विचारे कौन, और जे सवाद विरह विषम जुड़ जीवो तरु लगे, विरह विषम जुड़ विरह विषम ज्वर जीवो तरु लगे, विषम विषम। जय श्री Radha रानी की जय।